भव्य मंदिर में विराजने से पहले अयोध्या निहारेंगे रामलला। काशी के विद्वान ने बताया, पूरा शेड्यूल इस तरह के कपड़ों में लड़कियों को नहीं मिलेगी एंट्री। राम मंदिर में प्रवेश से पहले जान लें ये नियम। रामलला के प्राण प्रतिष्ठा की तारीख करीब आ रही है। मूर्ति का चयन हो गया है और तैयारियां भी अंतिम दौर में हैं। प्रभु श्री अपने भव्य और नव्य मंदिर में विराजमान होने से पहले अयोध्या का भ्रमण भी करेंगे। 17 जनवरी को यह आयोजन होगा। 17 जनवरी को अयोध्या के पंचकोसी क्षेत्र प्रभु श्री राम को नगर भ्रमण कराया जाएगा। इस दौरान विशेष रथ पर भगवान रामलला विराजमान होंगे। इसके अलावा झांकियां भी सजाई जाएगी, जो इस पूरे नगर भ्रमण कार्यक्रम का आकर्षण होगी। इस दौरान रामलला पर जगह जगह पुष्प वर्षा भी कराई जाएगी। 18 जनवरी को गणेश पूजन। इस नगर भ्रमण आयोजन के बाद 18 जनवरी से प्राण प्रतिष्ठा पूजन की शुरुआत मध्याह्न में होगी। पहले दिन गणेश पूजन के अलावा सभी यज्ञ मंडप में देवताओं का आह्वान और पूजा होगी। 19 जनवरी से शुरू होगा यज्ञ हवन। इसके बाद 19 जनवरी की सुबह 8 बजे से 9 बजे के बीच यज्ञ कुंड में अग्नि का प्रकट होगा और प्राण प्रतिष्ठा से जुद्धि जितने भी यज्ञ हवन है वो यज्ञ मंडपों में संपन्न किया जाएगा। इसके साथ प्राण प्रतिष्ठा की सारी पूजा अनुष्ठान चलते रहेंगे। इसी दिन शाम को भगवान को जलाधिवास कराया जाएगा। जाने कब क्या होगा। इसके बाद अगले दिन सुबह 20 जनवरी को सरयू की नदी से गर्भगृह को शुद्ध करने के साथ वास्तु शांति की पूजा भी होगी। इसके बाद 21 जनवरी को देश दुनिया से आए अलग अलग नदियों के जल से उनका अभिषेक होगा। इस पूरे अनुष्ठान को 121 ब्राह्मण संपन्न कराएंगे। फिर 22 जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभिजीत मुहूर्त में रामलला को विराजमान करेंगे। सप्तपुरियों में एक प्रभु राम की नगरी अयोध्या अपने राम के जन्म स्थान की वजह से पूरे विश्व में विख्यात है। 22 जनवरी को 500 वर्ष के लंबे संघर्ष के पर विराम लगने जा रहा है। दोपहर 12:15 से लेकर 12:45 के बीच में प्रभु राम अपने भव्य महल में विराजमान होंगे, तो पूरे देश और दुनिया की निगाहें धर्मनगरी अयोध्या पर टिकी रहेंगी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अयोध्या में प्रभु राम के दर्शन पूजन करने के लिए कैसा ड्रेस कोड होना चाहिए? कैसे वस्त्र धारण करके आप रामलला का दर्शन कर सकते हैं? आपने बहुत ऐसे मंदिर देखे होंगे जहां आपको प्रवेश करने के लिए एक ड्रेस कोड निर्धारित किया गया होगा। उसी ड्रेस में होने के बाद आपको मंदिर में प्रवेश करने को मिलेगा।
लेकिन राम मंदिर ट्रस्ट ने अभी तक कोई भी ड्रेस कोड लागू नहीं किया है। लड़के हो, लड़की हो या फिर महिला हो या पुरुष, किसी के लिए भी कोई ड्रेस कोड निर्धारित नहीं किया गया है। राम मंदिर ट्रस्ट के कार्यालय प्रभारी प्रकाश गुप्ता की माने तो राम मंदिर में भारतीय परंपरा के साथ ड्रेस पहनकर मंदिर में प्रवेश कर सकते हैं। कोई भी ड्रेस कोड यहां पर लागू नहीं किया गया। इलेक्ट्रॉनिक सामान नहीं जाएगा अंदर। हालांकि राम मंदिर में एंट्री के लिए आपको सुरक्षा मानकों को पूरा करने के बाद ही मंदिर परिसर में एंट्री मिल सकती है, जिसमें आपको कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सामान जैसे ईयरफोन, मोबाइल फोन, घड़ी, रिमोट की चाबी अंदर लेकर प्रवेश नहीं करने दिया जाएगा। लिहाजा आप तभी राम मंदिर परिसर में प्रवेश कर सकेंगे। राम मंदिर में नहीं लागू है कोई ड्रेस कोड। राम मंदिर ट्रस्ट के कार्यालय प्रभारी प्रकाश गुप्ता ने बताया कि राम मंदिर में ड्रेस कोड नहीं लागू है। भारतीय परंपरा के साथ ड्रेस पहनकर आप मंदिर में प्रवेश कर सकते हैं। ड्रेस कोड अभी कोई नहीं लागू किया गया है। शरीर ढका होना चाहिए, कोई अंग प्रदर्शन नहीं होना चाहिए।